Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, आज इस वीडियो में हम NEET 22 की Counseling के लिए अभी तक की अपडेट्स के बारे में बात करेंगे, जिसमें थ्री बिग अपडेट्स भी शामिल हैं। पहली अपडेट्स दिल्ली state quota 85 परसेंट के सीडब्ल्यू कैटेगरी कैंडिडेट के लिए है। उनको एफएमएससी की वेबसाइट पर सीडब्ल्यू कैटेगरी के सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं। इसकी लास्ट डेट आज 29 सितंबर 22 है। तो जो कैंडिडेट दिल्ली स्टेट से सीडब्ल्यू कैटेगरी के अंडर आते हैं वो अपने कंसर्न्ड डॉक्यूमेंट्स एफएमएससी की वेबसाइट पर अपलोड कर दें। दूसरी अपडेट अरुणाचल प्रदेश से है। अरुणाचल प्रदेश ने अपने first round का result डिक्लेयर कर दिया है। तो जो कैंडिडेट अरुणाचल प्रदेश से आते हैं वो अपने first round का result अरुणाचल प्रदेश की website A P D S T dot nic dot in पर चेक कर लें। तीसरी अपडेट यूपी स्टेट से है। तो इस साल इसमें यूपी स्टेट की fees में कोई इंक्रीमेंट नहीं हो रहा है, यानी जो 21 के सेशन के लिए जो fees ली गई थी यूपी स्टेट में, वही fees 22 सेशन के लिए भी लागू रहेगी। इसमें कोई बढ़ोतरी नहीं है और न ही fees इसकी कम रही है। जो 21 में fees थी वही 22 में रहेगी। नेक्स्ट अपडेट कर्नाटका स्टेट की private medical college की fees को लेकर है। इस साल इसमें 10 परसेंट का इंक्रीमेंट हो रहा है, यानी ये fees पिछले साल nine lakh eighty one thousand nine hundred fifty six थी, तो इस साल ये fees ninety eight thousand one hundred ninety six rupees बढ़ करके जो ट्यूशन fees है इसकी ten lakh eighty thousand one hundred fifty two rupees हो चुकी है। यहाँ की फोर कॉलेजेस की fees अधिचुनचुनगिरी, डॉक्टर चंद्रमा दयानंद सागर, ख्वाजा बंदे और एसडीएम धारवाड़ की fees ज्यादा है, इसमें भी टेन परसेंट का इंक्रीमेंट हो चुका है। नेक्स्ट अपडेट है वो आंध्र प्रदेश से है। आंध्र प्रदेश की भी fees डिक्लेयर हो चुकी है और उसमें भी इस साल कोई इंक्रीमेंट नहीं हुआ है। ये भी साढ़े बारह लाख रुपए सालाना ट्यूशन fees इसकी डिक्लेयर हो चुकी है। अब बात करें हम 49 डीम्ड यूनिवर्सिटी की, तो कुछ यूनिवर्सिटी ने अपना Fees Structure जारी कर दिया है। तो देख लेते हैं कौन-कौन सी डीम्ड यूनिवर्सिटी ने Fees Structure जारी किया है और उनका fees क्या है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं हमदर्द यूनिवर्सिटी की fees. तो इसमें कोई इंक्रीमेंट नहीं हुआ है। इसकी ट्यूशन fees 14 लाख रुपए पर ईयर यानी 17 लाख रुपीज पांच साल के लिए है। इसके बाद में नेक्स्ट बात करते हैं हम कस्तूरबा मणिपाल मैंगलोर और टाटा मणिपाल की fees में भी इस साल कोई बढ़ोतरी नहीं हुई है। इसमें टाटा मणिपाल और सॉरी मणिपाल और मैंगलोर की जो fees है seventeen lakh seventy thousand per year चार साल तक के लिए है और टाटा मणिपाल की seventeen sorry sixteen lakh nineteen thousand ये पर ईयर है चार साल के लिए। इसके बाद में लोने की fees की बात करें तो लोने की fees में भी कोई बढ़ोतरी नहीं हुई है, ये sixteen lakh twenty five thousand per year है। नेक्स्ट में बात करते हैं हम के एस हेगड़े की। तो के एस हेगड़े की fees sixteen lakh eighty thousand rupees है। अमृता कोची की fees 18 लाख पर ईयर से बढ़कर 19 लाख पर ईयर हो चुकी है। कलिंगा भुवनेश्वर की भी fees 16 लाख से बढ़कर 18 लाख फिफ्टी थाउजेंड हो चुकी है। ये कलिंगा भुवनेश्वर की fees है। एमजीएम मुंबई की fees में भी कोई बढ़ोतरी नहीं हुई है, ये 20 लाख पर ईयर है इसमें। इसके बाद में हम आईएमएस भुवनेश्वर की बात करें तो ये 17 लाख नाइन्टी थाउजेंड से बढ़कर 19 लाख सिक्सटी थाउजेंड हो चुकी है। बीवीडी पुणे की fees twenty lakh ninety eight thousand fifty five से बढ़कर twenty one thousand thirty three thousand sorry twenty one lakh thirty three thousand four hundred ninety one हो चुकी है। बीवीडी सांगली की fees twenty lakh two thousand seven hundred rupees है ट्यूशन fees और इसमें अदर fees है वो two lakh two hundred seventy rupees है इसमें। इसके बाद आईएमएस भुवनेश्वर की fees seventy lakh ninety thousand से बढ़कर नाइनटीन लाख सिक्सटी थाउजेंड हो चुकी है। वीएलईएस तमिलनाडु की fees twenty lakh fifteen thousand से बढ़कर ट्वेंटी वन लाख पर ईयर हो चुकी है। तो ये डीम्ड यूनिवर्सिटी की अभी तक बढ़ी हुई fees और जिनकी fees डिक्लेयर हुई है उनके बारे में है। अब हम एक बार registration के बारे में बात कर लेते हैं। तो पौंडीचेरी, तमिलनाडु, मेघालय स्टेट के registration प्रोसेस में है। आंध्र प्रदेश और तेलंगाना स्टेट ने अपने स्टेट की स्टेट मेरिट लिस्ट पब्लिश कर दी है। तो ये NEET 22 की अभी तक Counseling अपडेट है। अगर आप Counseling के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से या फिर हमारी वेबसाइट www.chopraeducation.in से बुक डाउनलोड कर सकते हैं। All India quota, state, AYUSH, Veterinary, MBBS, BDS सभी course के लिए बुक अवेलेबल है। इसको आप जैसे ही डाउनलोड करेंगे हम आपसे संपर्क कर लेंगे, आप हमारी पेड सर्विस भी ले सकते हैं। ये बुक आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी क्योंकि इसमें मैंने cut off, seat matrix, fees के बारे में जानकारी, सर्विस बॉन्ड के बारे में जानकारी, डॉक्यूमेंट्स के बारे में जानकारी, हर एक स्टेट का Counseling प्रोसीजर क्या है उसके बारे में जानकारी, थ्री इयर्स की प्रीवियस ईयर की कट ऑफ भी इसमें दे रखी है, तो ये आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी।
तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ में नए वीडियो में। जाते जाते आपको ये भी बता दूं कि अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इसको लाइक करें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि हर एक स्टेट के अपडेट्स हम आपके लिए यहाँ पर लेके आएंगे। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।